अभी आप सदा जनाव मौलाना करनार हुसेन कुरादी के रहे थे अब जो नोहाँ में पेश करने जा रहा हूँ मौला अभास की हवाले से आपने जो नोहें भी तक मौला अभास की सुने हैं वही सुना होगा कि जब मौला अभास भोड़े से घिरे हैं अपने आखा को आवज दी है मौला से जो उस्यक की है वही आप मंदर सुने होगे बगा जो मैं आज तक महाँ पेश करने जा रहा हूँ इसका मंदर अलग होगा कि जब जनावे अवास फोड़े से जमीर तराये अपने आकार को आवाज दीती आकार मेरी मदद को आओ मौला हुसेल जनावे अवास के करीज पहुँचते है अपने भہाई का सत्व अपने जानू के लखके कहले हैं अब जनाबे अबास क्या वसीयत करते हैं आप इस नोहें में सुनेंगे मगर उसके बाद मौला हुसाइन कहते हैं यह मेरे भर्या अबास उन्हें जिन्दगी पर मुझे आका कहा मेरी तमन्ना है कि एक बाद मुझे भाई कहे दे अब इस नोहें का मंदर एहीं से तूशरा होगा अब जनाबे अब बास कहते हैं एए मेरे आका जमन मदीने से चला था तो मेरी मा ने एक वसीयत की थी वेसीयत कि बेटा दौस जब तक जिन्दा रहना सिवाए आका के भाई नहीं जहना मेरी मा मदीने में हैं और आप नहां हो दोना बराबर है अब बताइए मेरे अका मैं आपको कैसे भाई कहूं मा पास नहीं है मां मेरे करीब होगी कि मैं अजासत के रहे दा मौला हुसेन के ठीक है भई अबास बस कितनी सी बात है ना मौला हुसेन अपने हाज को फरंक रप्र करते कहते हैं अदि इस दोनों अमरियां के दर्मियान देखो अब जनाब अब बास ने ये दोनों करेंगा मगर इस वक्त मेरा वक्त आखिर है मेरा भाई खायश करता कि एक बार में भाई कह दो अब बता मुआ मैं क्या करूं कहा ठीक है अपास मैं अपनी वस्यत ठाए लेती हूं तो शौक से भाई कह दे मगर भाई कहने के बास जिन्दा नहीं रहे इस पसंदर में नहा सुन प्वावाश करते हैं इस नोहीं प्रोज्चो करता रहे हूं है जोब से, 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 जोब से कर दो आप दो आप पिता सान को दोना है कर दो तो आप दो आपे दें दोना है कर दो आप वारी जो फिर लो जब दोना है है मां की वसीयत का तका जाज अबास मजबूर है आकार है मां की वसीयत का तका जाज अबास तो मजबूर है आकार में कैसे कहूं आपको भाईया आकार मां की वसीयत का तका जाज अबास तो मजबूर है आकार मैं कैसे कहूं आपको भाईया आकार तो मजबूर है आकार बातिस बरस आपको बस आका ही जाना बातिस बरस आपको बस आका ही जाना बाबा की जगां आपको अबास ने माना अपकाते हुए आकार न खादम को रोला अफसोस की आशूर को आया ये जमाना अफसोस की आशूर को आया ये जमाना आका को बारी कहों दिल लोता है मेरा मैं आगा को भारे का हूँ दिल लोता है मेरा आपास मजबूर है आपाँ है माँ की वसीयत का तकाजा आपास को मजबूर है आपाँ मैं ऐसे कहूँ आपको भाई या आपास तो मजबूर है आपा एक आप में है तीर लगा हाए घर क्या सर पर है मेरे पुर्ज नगा आपाँ जी हूँ क्या जब कह दिया आता तो भाला भाई कहूं क्या बिन आपके दुनिया में भाला जिन्दा रहूं क्या मेरा इसी वाक निकल जाए तो आचा जब मेरा इसी वाक निकल जाए तो आचा अपास मजबूर है आचा मैं पैसे कहूं आपको भाईया अपास तो मजबूर है आचा जब कोज नहीं आए तो अनमदार करेगा जब कट गए वाजू ही तो नाचार करेगा जब कट नहीं आए तो अनमदार करेगा जब कट गए वाजू ही तो नाचार करेगा दिल आखिर अर्मान का इजहार करेगा बत लाईये बचपन का वफादार करेगा बत लाईये बचपन का वफादार करेगा जब को दो अनमदा का मैं कैसे रहूं जिन्दा कुछ बो दो अनमदा का मैं कैसे रहूं जिन्दा कुछ बो दो अनमदा का मैं कैसे रहूं जिन्दा अबास मजबूर है आखा अबास तो मजबूर है आखा कैने में मेरी लाश न ले जाना उठाके मश्कीजा नहीं ला सका मैं नहेल से जाके आए न सकीजा कही लाशे पे जाचा के भाला है भतीजी को बहुत न जुठाके मारा है भतीजी को बहुत न दुठाके दिल रोता है कह गह के मेरा आए सकीजा दिल रोता है कह गह के मेरा आए सकीजा दिल रोता है कह गह के मेरा आए सकीजा अबास मजबूर है आका मैं अबास तो मजबूर है आका मैं तैसे कहूं आको बाईया अबास तो मजबूर है आका आजाए लाशे पे मेरे खाहरे भुज़तर मैं देखूंगा हमशीन का किस टरहा खुना सर ये अगिर अर्मौन मेरे जिल के हैं हमेर बस आप सलामत रहे जिन्दा रहे अकबर बस आप सलामत रहे जिन्दा रहे अकबर आए हैं बुलारे को नजब से मेरे बाबा आए हैं बुलारे को नजब से मेरे बाबा अबास मजबूर है आगा बैमा की वसियत का तकाजा अबास को मजबूर है आगा मैं ऐसे का हूँ आपको भईया अबास को मजबूर है आगा बिल्दा हम मुझे भुकून देना मेरे मौदा अमा का मुझे याद है वो आखिरी जुम्दा है आखिरी अबास के ये दिन की थमना अबास को मा से कभी शर जिन्दा न करना अबास को मा से कभी शर जिन्दा न करना अबाद से मेरी मा से है अबास का वादा मजबन से मेरी मां से है अबास का वादा अबास मजबूर है आखा दर्मा की वसीयत का तकाजा अबास तो मजबूर है आखा मैं कैसे काउं आपको मैं आखा अबास तो मजबूर है आखा अबास की वसीयत को भूला तो दूखे से दिल मादर मजलूम का मैं तो दूखे से अबास के अर्मान को मैं तो दूखे से दो फर्ज मेरे आगे है मूं बोलू कैसे अबास की अजासत हो तो पूरा करूआदा अबास की अजासत हो तो पूरा करूआदा अबास मजबूर है आगा अब मुला चनाब अबास की अबास की अबास की अबास तो मजबूर है आगा ये सुन्ते ही शबी ने तो उगली उठाई अबास को अमा की जो तस्वीर देखाई कुरोबे हुई अबास की सदा अबू से आई अबास सुनो पात मजबूरा की दोहाई अबास सुनो पात मजबूरा की दोहाई घर्वे मेरे शाबीर के अर्मान को पूरा घर्वे मेरे शाबीर के अर्मान को पूरा अबास मजबूरा का घर्वा की वसीयत का तकादा अबास को मेरे शाबीर के अर्मान को पूरा अबास को मजबूरा का अलाल उटकाती हूँ मैं अब अपनी वसीयत भाई का है अर्मान तो देती हूँ इजाजा मनजूर है मनजूर मुझे फेरी शहादा आपूरी मेरी हो गईता अमर की मेणा आपूरी मेरी हो गई ता उम्र की मेरा शब्री को भईया का हो और शास ना लेना शकी तो भईया का हो और शास ना लेना अप्रास मजबूर रैाता ध्राक्ती वासियत का का लेका मैं ऐसे कहूं आपको भईया अब पास तो मजमूर रया था दिए सुनते ही अब पास में लब अपने ही लागे एक बार कहा भईया ये आशू को बहागे मजलूम को मुदे का निगाँ हम उठा के रोन में लगे शब्री कलेदे से लगा के रोन में लगे शब्री कलेदे से लगा के मुचो अमलिया भाई का और मर गया साथा अब आस मजबूर है आता मैं कैसे कहूं आको भईया अब आस तो मजबूर है आता सर पीक के शहने कहा पोल दो भाई दो बारा कहे भईया को भईया के फेलाई शहरों ने लगे खेले से जायदा निकलाई देती हुई आपास की मकदल में दोहाई और साथ में रोते हुए आई है सकीना और साथ में रोते हुए आई है सकीना अबास मजबूर है आता अबास मजबूर है आता अबास मजबूर है आता अबास मजबूर है आता यह सुन के ता अपने लगा अबास का लाशा रही जो सकीना तो क्यामत हुई बरका अम्मू बोल दो है अम्मू बुलाती है सकीना चुपल दो आए आम्मू बुला जी है सक्षिया मुझे अब कौन भाला दोदी में देगा मुझे अब कौन भाला दोदी में देगा अबास मजबूर है आखा ऐ मां की वसीयत का तकाजा अबास तो मजबूर है आखा मैं ऐसे कहूं आखो भईया अबास तो मजबूर है आखा जैनब ने कहा अब मेरा परदा न बचेगा मैं जान गई भईया मेरा खैमा जलेगा अब कुनवा मेरी आख्वा कच अंगल में लुटेगा मैं किसको पुलाओंगी मजद कौल करेगा साहिदी ए सदा सुनी के तड़ अपने लगा लाशा साहिदी ए सदा सुनी के तड़ तुने लगा लाशा आखास मजबूर है आखास आखास